नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. होली का त्यौहार रंगों और खुशियों का त्यौहार है और होली से एक दिन पहले होलिका दहन मनाया जाता है। इस दिन कुछ खास उपाय किए जाते हैं। तो होली से पहले वो कौन सी वस्तु हैं जो आप घर में ला लेकर आकर रख लें ताकि आपको परेशानी ना हो। वैसे तो आप खाने पीने की तमाम वस्तुओं को खरीदेंगे, क्योंकि होली का त्यौहार ही एक ऐसा त्यौहार है जब हम फास्ट नहीं रखते, बल्कि जी भर के खाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं उमंग के साथ। तो होली दो दिन मनाई जाती है, जो भारत में वैसे तो बहुत धूमधाम से मनाई जाती है और आप भी मनाते होंगे, लेकिन जो रंगों वाली होली है वो जो फाल्गुन माह की पूर्णिमा है उसके अगले दिन यानी कि चैत्र माह की प्रतिपदा को मनाई जाती है और नए साल की शुरुआत भी यहीं से होती है। तो सूखे गुलाल पानी के रंगों का उत्सव दूसरे दिन मनाया जाता है। तो होलिका दहन के दिन कुछ खास प्रयोग किए जाते हैं जिसके लिए आप पहले से चीज़ों को ले आए, जैसे कि नारियल का सूखा गोला। कहते हैं कि होलिका दहन की अग्नि में जब आप नारियल का सूखा गोला साबुत नहीं डालिएगा, उसमें आप कुछ भर दें मीठी वस्तु, उसके बाद उसमें डाल दें तो आपको जीवन की समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है और नौकरी व्यापार में सफलता मिलती है। अगर जीवन में आर्थिक रूप से परेशानी है, समस्या है या बहुत ज़्यादा टेंशन है, तब सुख शांति के लिए आप जो गेहूं की बालियां होती है या धान की बालियां आप होलिका दहन की अग्नि में जरूर डालें। अगर वैवाहिक जीवन में समस्या है, मुश्किलें हैं, आपको लगता है वैवाहिक जीवन में बहुत टेंशन है, तब आप हवन सामग्री होलिका दहन की अग्नि में डालें और पहले से आप इसको भी लेकर घर आ जाइए। अगर आपको लगता है कि लक्ष्मी स्थिर ही नहीं रहती, तब ग्यारह कौड़ी आप होलिका दहन जहाँ पर होगा पहले से जाकर हल्का सा गड्ढा करके उसमें दबा दें और जब आपकी होलिका दहन ठंडी हो जाए राख, या उस समय के बाद होलिका दहन हो जाए अग्नि प्रज्वलित, बाद में आप उन कौड़ियों को लाकर लाल कपड़े में बांध कर छिपा कर रख दें तो धन की मुश्किलें समाप्त होती है। जो गोमती चक्र होता है, अगर आपको लगे कि किसी के कुछ कर दिया है तो गोमती चक्र सर से उतार कर होलिका दहन की अग्नि में डाल दें, तो ऐसा करने से आपके जीवन की समस्याएं समाप्त होती है और तंत्र बाधा मंत्र बाधा समाप्त हो जाती है। अगर शनि राहु केतु परेशान करे तब आप काला तिल, एक सूखा नारियल, काला तिल और सरसों के दाने सात बार उतार कर पूरे घर के परिवार के लोगों से उतार कर अग्नि में डाल दें, भय से मुक्ति मिलेगी, शनि राहु केतु सब शांत हो जाएगा। लेकिन कड़ी मेहनत करने के बाद भी सफलता मिले ना मिले, तब होलिका की अग्नि में आप पहले से खरीद के लिए आइएगा, पान का पत्ता और सुपारी और सूखा नारियल डाल दें, आप देखिएगा हर ख्वाहिश हर मनोकामना पूर्ण होगी। लेकिन होलिका दहन की अग्नि में अगर आप उबटन उबटन आप पूरे शरीर में लगा लें, मैल की तरह हटा लें और इसको आप होलिका दहन की अग्नि में डाल दें, पूरा साल स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। फिलहाल विदा लेंगे। धन्यवाद।